अपना ब्रेक अप हो जाने के बाद एक लड़की को सूपर पाउर मिल दिया जिस वो टाइम को स्टॉप कर सकता है ताइम स्टॉप करकर लोगों के साथ वो कुछ भी कर सकता था अगर आपको वीडियो अच रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा और बीना किसी तरीके एकस्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होते हम हमारे मेन क्यारेटर बेन का प्रेकप देख सकते हैं जिस लड़की से उसका प्रेकप हो रहा था सुजी कि उसकी फर्स गल्फेंट थी तो उसके साथ बिताय हर पल उसे याद आ रहे थे वर्णर करता है कि उसका प्रेकप हुआ कैसे एक पल में तो एक साथ थे एक दुसरे को आई लवे पूल रहे थे और नेक्स्ट वीक सुजी किसी और के साथ थी तो शायद उसको भी आई लवे पूल रही हो की पर इसका कोई भी मिनिंग नहीं है बेन के फ्रेंड का नाम था शौन, शौन उसे समझाने की कोशिश करता है उसे सिर्फ एक बेटर आप्शन मिल गया इसी वज़े से उसके पास हो चलीगे उसके बारे में तुम्हें जादा सोचना नहीं चाहिए तुम किसी ब्यूटिफुल से लड़की को टेट करो, फिर सुजी को जेलस लगेगा और तुम्हारे पास वो वापस आ जाएगी शौन का लड़कियों के साथ experience बहुत ही घटिया था, हर लड़कियों से मार कर चली जाती थी, तो उसके advice बेंड नहीं ले सकता शौन आर्टिस बनना जाता है, जब भी उसकी drawing class होती थी, तो हमेशा लड़कियों कोई draw करता था हमेशा उसे सुजी की याद आती रहती थी, एक रात उसने उसे call किया, उसने पूछा कि क्या हम फिर से एक साथ रह सकते हैं, सुजी ने उसे मना कर दिया वो दिन रात हमने बेड में पड़ा रहता था, सुजी के जाने के बाद जैसे उसको oxygen चला गया था, स्लोली स्लोली उसकी नीन भी चली के, उसने सोने का बहुत try किया, पर फिर भी वो कर नहीं पाया, अब suddenly उसके पास 8 extra hours थे, वो अलग-अलग चीज़े try करता था, पर फिर पर भी time pass नहीं होता था, वो कुछ भी करे, सुजी की याद हमेशा उसके साथ रहती थी, एक रात वो grocery लेने के लिए क्या हुआ था, वहापर notice देखता है, कि उन्हें काम करने के लिए staff की जरूरत थी, बेन को नीन नहीं आती, तो 8 extra गंटे पिताने के लिए यहाँ पर वो मैं नोटिस किया, कि उसका manager Sharon के साथ बहुत ही अजीब तरीके से पेश आता है, Sharon को यह बात uncomfortable लगती है, अपना job करते हुए बेन नहीं हमसे कहा, कि हाँ सुपर मार्केट में time बहुत ही slowly जाता है, इसको ज़रा fast करने के लिए हम employees अलग-अलग चीज़े करते हैं, हर एक की अ shopping mall में race लगाते हैं, तो कभी लड़कियों के सामान में कुछ अलग सी चीज़े रख देते हैं, इसी तरीके से हर कोई time pass करता था, और बेनने का मेरा तरीका कुछ अलग ही है, जब उसका break up हुआ, तो उसके लिए time गुजारना बहुत ही hard था, तो एक super power उसमें आके, यह super power time को stop कर पाने की, वो अपनी power से सब को stop कर देता, और सारी चीज़े घूमने लग जाता, super market की सारी beautiful लड़कियों को notice करता था, उसे लगता है कि लड़कियों में अलग से ही power होती है, वो जब छोटा था, तो एक foreign student उनके घर में रहने के लिए आई हुई थी, वो बहुत ही beautiful थी, वो हमेशा उसे ही देखता रहता था, बेन जब यह time stop करता था, तो हमेशा लड़कियों की new drawing करता था, उसने एक novel में पढ़ा था, कि लड़कियों को painter के साथ affair करना अच्छा लगता है, क्योंकि उनकी beauty चैसी है, वैसी हो देख सकते है, ऐसे ही बेन drawing करते हो अपना time ग करना चाहिए, शान हमेशा उसे यही बात कहता रहता है, तो इस moment को भी वो pause कर देता है, एच्छोन में बेन और शान यह 55 से बहुत अच्छे friends था है, जब शान की मदर घर से चली जाती, तो दोनों मिलकर nude magazines देखते है, एक दिन जब दोनों देख रहे थे, शान की मदर इस सारे friends लाइन लगा कर उसे मिलने के लिए जाते थे, इसके बाद हम देखते है, अगले दिन बेन और शारन की नजरों से नजरे मिली थी, लौकर रूम में शारन को ज़रा भुक लगी थी, तो बेन का सैन्विच मांग लेती है, सैन्विच का पिकल शारन के गाल पर लग जैसे कि Bollywood movies में होता है, वैसे एक romantic सा इनका moment हुआ, यह moment बेन जाने नहीं देना चाहता था, इसे freeze करकर रखना चाहता था, पर शारन चली गई, वो कुछ भी कर नहीं पाया, उसे अच्छा लग रहा था कि सुजी से move on करकर, अब वो शारन को like करने लग लग गया है, तो वे उसके friend ने discuss कर रहे थे, Matt कहता है, आज मैंने शारन को date के लिए पूछा, Matt इसके लिए बहुत excited था, पर वे इनको बहुत भुरा लगता है, बेनम से कहता है, हमेशा मेरे साथ ऐसे ही चिज़े होती रहती है, तो जिसको भी like करता है, उसे दूर चले जाते है, वो जब छ देखता रहे था, तो उस लड़की ने उसे अप्रोच किया, बेन ने भी अपनी signature उस plaster पर बनाई, जब उस लड़की का plaster निकला, तो उसका पूरा हाथ हेर से भर गया था, सब लोग उसे चिडाने लग गये, वो अखिली पढ़ गई थी, तो बेन उसके पास आकर बेटा, क पर होलिडे था, तो उन्हें कोई भी disturb नहीं करता, अगली दिन बेन ने उसका बहुत वेट किया, पर वो आई ही नहीं, बाद में उसे पता चला, कि उस लड़की का transfer हो गया है, फिर से हम present में देखते है कि बेन और Sean बात कर रहे थे, बेन ने Sharon के बार में Sean को बता है, पर व वो और Sharon कल रात intimate हुए, बेन का दिल तुच जाता है, इसे moment पर उनके manager उनके पास आए, कहते है मेरे एक old friend के साथ मैंने bet लगाई थी, उसके team के साथ हम सब को मिलकर football खेलना है, इस football match पर Matt को support करने के लिए Sharon भी आई हुई थी, इन में से किसी को भी football खेलना आता नहीं था, तो बहुत ही बुरी तरीके से हार रहे थे, opposite team के 26 goal हो गए थे, उनके 0 ही थे, बेन को bore होने लग जाता है, तो time को फिर से उसने stop कर दिया, बेन हम से कहता है, मुझे हमेशा यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा safe लगता है, कोई भी उसे disturb नहीं कर सकता, वो cafeteria में गया, तो अचा school था, तो मैट ने जोर से football को kick किया, तो मैनेजर की ना को तोड़ देता है, उसे hospital लेकर गया, बेन को कहकर जाता है कि शारन को घर छोड़ देना, बेन और शारन फिर coffee के लिए आए, बेन शारन से बुछता है कि तुम और मैट डेट करे हो, शारन ने कहा कि ऐसा कुछ भी न जान लेते है, शारन ने कहा कि नाइट में मैं Spanish सीखती हूँ, उसे अलग-अलग places घुमना है, वहाँ के लोगों के बार में जान लेना है, Spanish सीखने के बाद शायद उस पेन में जाकर वहाँ पर teach करेगी, उसे साओध अमेरिका भी बहुत अच्छा लगता है, तो वहाँ पर अच्छी लगी, बेन ने शारन को घर पर छोड़ दिया, यह दोनों किस करने वाले थे, पर यह सही से हो नहीं पाई, अगली दिन मैनेजर ने अनांस किया कि उसका बड़े आने वाला है, तो सब को इसके घर पर पार्टी के लिए आना पड़ेगा, शारन फिर बेन से नहीं था कि हो कैसे करेगा, पर हो शान की हेल्प लेता है, शान को इन सब चीज़ों के बारे में बहुत ही अच्छी नौलेज होती है, तो उसे एक पब में लेकर गया, वो एक लड़की से बात करते है, पर उस लड़की ने कहा कि मैं उस रात बहुत ही बीजी हूँ, मेरे तुम अब भी मेरे साथ डेट पर चलना चाहते हो, बेन कहता कि अफकोस चलना चाहते हो, जाते वक्स शारन बेन को प्रॉपरली किस कर कर गए, इतने दिन तो बेन को नीन नहीं आई थी, पर आज रात वो बहुत सोया, उटने के बात उसे एक आर्ट गैलरी से कॉल आता है, बेन के पिचर्स उन्हें बहुत अच्छे लगे थे और उसे मिलने के लिए बुलाया हुआ था, बेन इसके लिए बहुत ही एक्साइड़ेड हो जाता है, पर इस सिर्फ उसके फ्रेंड मैट और बैरी उसका मजा ले रहे थे, रात में बहुत ही अच्छे से रेडी होकर वो शायरन के पास भोचा, वो शायरन को अपने आर्ट की गुड्नियूस बता देता है, उसे भी बहुत अच्छा लगता है, यह दोनों फिर पार्टी में आए, पर बेन यहाँ पर सुजी को देखता है, पार्टी में इन्होंने ओर्डर की हुई स्टीपर भी आई हुई थी, जो शान और बेन बचपन में देखने के लिए जाय करते थे, शान मोगे का फाइदा उटा कर उसे डेट के लिए पूछ लेता है, शान हमेशा लड़कियों से कुछ भी गलेच चीज़े बोलता था, पर यह लड़कियों से बचपन से जानती है, तो कोई भी प्रॉल्म नही का, शायद उसकी भी लोस्टोरी यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी, पार्टी में बेन जरा वाश्रूम के लिए जाता है, तो वहाँ पर सुजी पी थी, सुजी को बेन को शारन के साथ देखकर जरा बुरा लगा था, वो रिलाइस करती है कि बेन उसके लिए परफेक्ट था तो उसे फिर से पाना चाहती थी, बेन उसमें कोई भी इंट्रेस्ट नहीं दिखा था, इसे के पैरलल में हम देख सकते हैं, मैनेजर शारन से बात करने लग गया, वो उसे हरास करने लग जाता है, तो शारन इस पर गुसा आओके, और यहाँ से निकलने लग गये, उसने ज स्टॉप कर दिया, सोचा कि ओ शारन को क्या बताएगा, पर कुछ भी ओ सोच नहीं पाता, ऐसे उसने दो दिन तक टाइम को स्टॉप करकर रखा था, अनपॉस करने के बाद भी ओ शारन को मना नहीं पाता, उसे मिलने के लिए गया, पर शारन उसकी कुछ भी बात नहीं सु अब उसका एक आर्ट शो होने वाला था इसका इंविटेशन बेंच शारन को देखर आता है इस एग्जिबिशन ने शारन की बेंच बनाए थी सिर्फ यही लगाई हुए थी यह सब कुछ बहुत ही ब्यूटिफुल था बेंच से एक आर्ट के एज़न बात करने लगे कहती है मुझे तुम्हारी ड्राइंग्स बहुत ही पसन आए वो नियॉयॉक से थी उसे बहुत बड़ी ओपोजिशनेटी दे सकती थी बात करते हुए बेंच ने नोटिस कया कि शारन भी यह शो देखने के लिए आई हुई है यह आर्ट एजन उसे पूछ रही थी कि बेंच को माफ कर देती है बेंच फिर से उसे सौरी कहता है पर शारन ने कहा कि पेंडिंग्स देखकर मैं सब कुस समझ गई हूँ बेंच ने पुछा कि क्या तुम मुझ पर ट्रस करती हूँ शारन ने कहा कि हा करती हूँ शारन को उसने आग बंद करने के लिए कहा उसे किस करते हैं और इसी के साथ इनकी लोग स्टोरी स्टार्ट हुई बेनम से कहता है लाइफ में बहुत सारे मुवमेंट्स होते हैं जो ऐसे ही चले जाते हैं पर अगर आपको लाइफ की ब्यूटी को अप्रिशेट करना है किसी के प्यार में पढ़ना है तो एक बार जरा रूख ज झालो